गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है बेटा टू इंसर्ट फुटर। कल हमने सीखा था कि किस तरीके से हम हमारे वर्ड के अंदर बेटा हेडर ऐड करते हैं। हेडर क्या था बेटा? हमारा जो डॉक्यूमेंट है उसके, उसको कोई भी टाइटल देते हैं। हेडर कहाँ ऐड होता है? आपके डॉक्यूमेंट के बिल्कुल टॉप पे। और फुटर कहाँ ऐड होता है? आपके डॉक्यूमेंट के एंड पे। ठीक है, आज हम फुटर ऐड करना सीखेंगे। तो सबसे पहले कहाँ जाना है बेटा? Click insert tab. Insert tab के ऊपर क्लिक करो। उसके बाद हेडर एंड फुटर ग्रुप के अंदर बेटा फुटर ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक करो। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से, जैसे हेडर में आपको लिस्ट मिली थी बेटा, अलग अलग ऑप्शंस मिले थे हेडर के, सेम एज इट इज़ इसके अंदर भी फुटर के अलग अलग आपको स्टाइल मिलते हैं। आपको जो भी स्टाइल चाहिए फुटर के लिए वो आप सिलेक्ट यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद जैसे ही स्टाइल सिलेक्ट किया बेटा वो ऐड हो जाता है। उसके बाद आपको क्या करना होता है, वहाँ पे टेक्स्ट को ऐड करना होता है। आपको जो भी टेक्स्ट वहाँ पे ऐड करना है टेक्स्ट ऐड करो। और उसके बाद क्या करो बेटा, क्लोज हेडर एंड फुटर पे क्लिक कर दो, जो कहाँ मिलेगा, क्लोज ग्रुप पे डिज़ाइन टैब के अंदर। ठीक है, जो आपको जैसे ही आप फुटर ऐड करते हो ना, ऑटोमेटिकली आपकी स्क्रीन के ऊपर आ जाता है। तो डायरेक्टली वहाँ से क्या कर दो, क्लोज। जैसे ही क्लोज करोगे तो आपका फुटर वहाँ पे बिल्कुल ऐड हो जाता है। अब मैं आपको प्रैक्टिकली आपका फुटर ऐड करके दिखाती हूँ डॉक्यूमेंट के अंदर। देखो बेटा, ये हमने हेडर ऐड ऑलरेडी किया हुआ है। अब हम फुटर ऐड कर रहे हैं इस डॉक्यूमेंट के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले क्या, कहाँ जाना था, इंसर्ट टैब ये रहा आपका, इस पर क्लिक किया। जैसे इंसर्ट टैब के ऊपर क्लिक किया उसके ग्रुप ओपन हो गए। कहाँ जाना है, हेडर एंड फुटर ग्रुप के अंदर। ये रहा फुटर ऑप्शन, इस पर क्लिक करो। क्लिक किया, ये लिस्ट ओपन हो गई। आपको जिस भी टाइप का हेडर या फुटर ऐड करना है वो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, चूज़ कर सकते हो। ओके, तो मैं ऐसे आप क्या करते जाओगे, ये जो आपको स्लाइड बार दिख रहा है ना बेटा, इसकी हेल्प से क्या करना है आपको, अगर नीचे के ऑप्शंस देखने हैं तो इसके नीचे की तरफ स्लाइड करो, अगर ऊपर वाले ऑप्शंस देखने हैं तो ऊपर की तरफ स्लाइड कर लो। ठीक है, आपको जो भी ऑप्शन चाहिए, मैं ये वाला चूज़ कर रही हूँ स्टाइल, मैंने सिलेक्ट किया तो देखो ये वाला फुटर मेरा ऐड हो गया। अब ये देखो टाइप टेक्स्ट लिखा हुआ है ना यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली क्लिक करो अपने माउस को एंड बैक स्पेस लिख, उसके बाद आपको जो भी टेक्स्ट यहाँ पे ऐड करना है वो आप कर सकते हो। मैं यहाँ पे एंड लिख रही हूँ, ठीक है, मैंने एंड लिखा तो मेरा फुटर यहाँ पे ऐड हो गया। अब देखो जैसे ही फुटर ऐड किया बेटा, हमारा जो माउस है वो ऑटोमेटिकली हमारा जो ये टैब है डायरेक्टली क्या आ जाता है, डिज़ाइन टैब आ जाता है। ये रहा close header and footer option. जैसे ही इस पर क्लिक करते हो तो आपका हेडर एंड फुटर यहाँ से क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। ओके, क्लोज हो गया। उसके बाद देखो जैसे ही आप अपने पेज की एंड में जाओगे तो आपको ये क्या मिल जाएगा, आपका फुटर मिल जाएगा वहाँ पे ऑटोमेटिकली। ठीक है, फुटर कहाँ पे अपीयर होगा, आपके डॉक्यूमेंट के बिल्कुल एंड में। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, अपने एम एस वर्ड के अंदर फुटर ऐड कर सकते हो। ओके, कल हम डिस्कस करेंगे बेटा कि किस तरह आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर पेज नंबर भी ऐड कर सकते हो। यानी जैसे यहाँ पे पेज वन लिखा हुआ है ना, ये तो हमने फुटर ऐसा सिलेक्ट कर लिया जिसके अंदर ऑटोमेटिकली आपको पेज वन टू ये अपीयर हो रहा है। बट कुछ फुटर्स ऐसे होंगे जहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, तो वहाँ डायरेक्टली आप one two three page numbers add कर सकते हो। Okay, thank you.